नमस्कार साथियों सेखाचंदराकैडमी के यूटूब चैनल में आप सभी का स्वागत है बहुत सारे साथियों का कमेंट और मेसेज आ रहे थे कि 69 या सिक्षक परति में उत्तर कुंजी मामले में जो वेबसाइट के जरीए फॉर्म भरना है उसको कैसे भरना है उसमें क्या-क्या डेटेल भरनी है और उसमें आगे क्या-क्या कंडिशन्स लागू है और भी कई साथियों के मैसेज और कमेंट आए हैं जिसमें ये जानकारी प्राप्त हो रही है कि बहुत सारे साथ ही ये कह रहे हैं कि जो 25,6,21,21 तक के याचियों को सामिल किया जा रहा है उसके बाद वाले लोगों को भी सामिल किया जाए कुछ साथ ही ऐसा कह रहे हैं कि हमारी याचिका पहले से पड़ी हुई है तो इन सब पर आज हम आपके सामने बात रखने जा रहे है कि आखिर फॉर्म को किस तरह से भरना है और जो ये बात चल रही है कि रिव्यू पिटिशन डालेंगे या फिर हम नई याचिका डालने जा रहे हैं या फिर और एक याचिका हमारी पहले से पड़ी हुई है उसमें आप सभी को जोड़ेंगे जिससे कि आप सभी साथियों का एक नमबर बढ़ सके तो सबसे पहले मैं स्टार्ट करता हूँ कि यो फॉर्म निकला हुआ है updl.gov.in पर वो कैसे भरना है और किन साथियों को भरना है तो सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूँ कि सुप्रीम कोट का जो ओर्डर है उसमें साफ साफ लिखा हुआ है पचिस आठ दोयार इक्यस से पहले या तक जिन लोगों ने अपनी याचिका फाइल कल रखी है उन लोगों को ही एक नमबर मिलेगा ठीक है तो मैं आपको बिल्कुल इस पर्ष रूप से बता दे रहा हूँ कि सुप्रीम कोट की जो गाइडलाइन से उसमें साफ साफ मेंशन है किसी भी भ्रहम में या किसी भी की बातों में ना आए जिससे कि आप लोगों को नुक्सान हो जाए आप लोगों को अगर नहीं यकीन हो रहा है सुप्रीम कोट का जो ओर्डर है वो मेरे साफ से सभी ग्रूपों में पड़ा हुआ है और नहीं होगा किसी के पास तो मैं भी अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूँगा आप महाथे भी दे सकते हैं इस पर्ष्ट रूप से लिखा हुआ है पच्चिस आर्ट दोजार इक्टिस तक जिन भी साथियों ने अपनी याच का फाइल कर रखी है और जो अभी से एक सिर्वास्ता बाली याच का जो थी जो जो साथि याच का फाइल कर चुके हैं और इन याच काओं के साथ टैग थी वही आची सिर्फ ये फॉर्म भर सकते हैं आप भरने को भर दीजिए जो भी है चाहें आपका केस नौवंबर दोहर 21 में, दिसंबर दोहर 21 में, सितंबर दोहर 21 में फाइल किया गया हो, वो सारी एप्लिकेसों रिजेक्ट होने वाली है मैं आपको बहुत ही एक महत्पूर्ण बात बता रहा हूँ और उससे पहले जब हम अपना फॉर्म भरने अली प्रिक्रिया को शुरू करें मैं आप सभी लोगों से रिक्ष्ट करता हूँ कि इस वीडियो को अधिक से अधिक गुर्पों में शेयर कर दीजे जिससे कि मैं आपको देने जा रहा हूँ यह सभी साथियों तक पहुंच सके और जो भी अभी तक किसी भी डाउट में है कि फॉर्म कैसे बनना है क्या हमें अब फिर से याची बनना होगा तो वो सारी चीजे मैं आपको इस वीडियो के माद्यम से किलियर करने जा रहा हूँ तो सबसे पहले इस वीडियो को अधिक से अधिक गुर्पों में शेयर कर दीजे जिसने भी अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब करने वीडियो को लाइक कर दीजे तो सबसे पहले हमें सुरू करने जा रहा हूँ कि form को हमें कैसे बनना है तो आपको google पर जाके www.updlet.gov.in डालके सर्च करना है सर्च करते ही pnp इलावाद की website खुलेगी उस पर नीचे उनत्ता है सिक्षक भरती court का link आ रहा है उस पर जब click करेंगे तो उसके बाद ये आपको detail देखने को मिलेगी सबसे पहले यहाँ पर लिखके आएगा select course तो course में सिर्फ एक ही option आ रहा है court rate आप इस पर आगे click करेंगे दूसरे number पर roll number माँगा जा रहा है जो 69 जा सिक्षक भरती 29 का roll number आपको यहाँ पर fill करना है उसके बाद registration और application number का link है ये भी आपको 29 जा सिक्षक भरती दोहर 19 के प्रवेस पत्र पर मिल जाएगा तो roll number और registration number 29 जा सिक्षक भरती का यह आपको यहाँ फिल करना है और उसके बाद capture जो नीचे दिया हुआ है उसको आपको fill करना है ठीक है यहाँ पर मैंने fill कर रखा है और आपको शो करने के लिए मैंने hide कर दी है सही है इसके बाद जब हम नीचे capture डालने के बाद get result पर जाएंगे तो उसके बाद एक नया page खुलेगा और ये page ये आपके सामने हाँ दिख रहा है इसमें registration detail है ये size जीजे automatically भरके आजाएंगी candidate name जो आपने registration number और role number भरा था उसके बिहाब पर ही यहाँ पर detail है आएंगी तो सबसे पहले candidate name आजाएगा जो आपका नाम है father name आएगा, mother's name आएगा, date of birth भी आजाएगी gender आ रहा है category मतलब किस category से आपने form भरा था booklet series क्या थी आपकी और total marks कितने obtained थे और real का status क्या था ठीक है तो ये सारी चीजे automatically भरके फिलो के आजाएंगी यहाँ पर भी फिलो के आई थी मैंने बहुत सारी चीजे name, father's name, date of birth और total marks जो है hide कर दिये हैं, लेकिन जो real status दिखा रहा है, वो not qualified है, that means उनके 96 number नहीं थे, OVC category में है, not qualified इसका मतलब उनके number 89 थे, ठीक है, जिस भी candidate का मैं यहाँ data ले रहा हूँ उनका जो real था 89 number थे, OVC में booklet series थी D, तो ये detail आपको automatically भर के आजाएगी, इसके बाद ये सारी चीज़ चेक करने के बाद, इसमें आप कोई भी चीज़ अपडेट नहीं कर पाएंगे, इसके बाद हम next पे जैसे ही पूरबक चीज़ें बनी हैं, ठीक है, जिन भी सातियों ने अभी तक इस वीडियो को किसी भी गुरूप में शेयर नहीं किया है, वो साती अपने विभिन गुरूपों में इस वीडियो को शेयर कर दीजे, जिससे की form बने उससे समंद्द, जिसकी भी साती को समस्या आ रही है, या जिसने अभी तक form नहीं भरा है, उस तक यह महत्पूर्ण जानकारी पहुंच जाएगी, ठीक है, तो पार्ट टू जब खुलके आएगा, इसमें आपको डिटेल भरनी है, तो मैंने यहाँ पे अपनी डिटेल भर रखी है, तो यहाँ पे सबसे पहले आराएफ केस, यहाँ रिट अपील नमबर, कि आपका नाम जिस भी याचका में सामिल था, ठीक है, उसका नमबर, तो मैंने यहाँ पे 343D-2021, यह अभिसेख सिर्वास्तप की इलावाद बेंच की याचका है, अब मैं आपको एक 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 जम्पिल और देना जाता हूँ, कि मान लेते हैं कि अभिसेक प्रवास्तप बाली, यह याचका थी, इसके साथ और भी कई सारी याचका टैट लें, ठीक है, तो आप उस याचका का नमबर यहाँ पे डालेंगे, जिस याचका में आपका नाम एड है, और वो याचका, अभिसेख सिर्वास्तप बाली याचका, या फिर रिश सब मिश्रा वाली या फिर अभी से सिर्वास्ता वाली याजका में टैक ना हो और किसी जन्रल या ओपन कैटिगरी में हो और वो डिस्पोज आफ या फिर डिस्मिस हो चुकी हो ठीक है तो उन्स अभ्यार्थियों से मैं इस पर श्रूप से कहना चाहता हूं सबसे पहले आप ये एंश्योर हो जाएं कि आपका नाम जिस याजका में है उस याजका का नंबर है आपके पास तूसरी चीज क्या वो याजका रिस्मिस्रा या विसे एक स्रिवास्ता वाली याजका के साथ टैक्ड है इसके संबंद जो भी जानकारी है मेरे पास है बिल्कुल आथंटिक आज जानकारी है कि रिसर मिस्रा जो 343D वाली याजका जो इलावाद बेंच की है उसमें कौन-कौन सी याजका टैक्ड है और रिसर मिस्रा वाली जो लखनो खंड पीट की याजका है उसमें कौन-कौन सी याजका टैक्ड है वो सारी याजकाओं के नंबर मेरे डिस्क्रिप् और उस याजका के नंबर के साथ आप जो है वेबसाइट से जाकर किसके नाम से पड़ी थी वो भी आप निकाल सकते हैं मैंने सिर्फ अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में यह जानकरी दे रखी है कि अब से एक सिर्वास्ता वाली यह याजका थी उसमें कौन-कौन सी याजका टैग्ड है उन्हें याजकाओं का नंबर दूसरी जी रिसम मिस्रा वाली याजका लखनो बेंच की थी उसमें कौन-कौन सी याजका टैग्ड है वो number, सेफ मैंने अपने description box में दिये इत जानगारी को correct करने के लिए भी मुझे बहुत सारा समय लग गया जिसकी वैसे मैं ये वीडियो आपके साथ पहले ही share करने वाला था लेकिन उन याजकाओं के number को लेने में बहुत सारा समय व्यर्थ हो गया चलिए कोई नहीं फिलाल जब form part 2 हाएगा तो यहां पर आपको case number डालना है वह case number जिस याजका में आप सामिल है ठीक है तो जैसे मैंने 343-D211 डाल दिया मैं कहूँ या जो भेर्थी candidate है वो 343-D211 में सामिल था फिल पूछ रहा है second column में main seat या bench यहां पर दो option आपको मिलेंगे इलावाद bench और लखनो बेंच तो आपको यह इंस्योर होना जरूरी है कि आपकी यह याजका थी वो इलावाद bench में थी यहां फिल लखनो बेंच में डाली गई थी यहां पर जो भी जानकारी part 2 में भरिंगे आप वो बहुत ही साथधानी पूर्बर भरिएगा क्योंकि यहां पर एक भी detail आपकी mismatch हुई तो PNP इलावाद जो है आपका application reject कर देगा ठीक है तो सबसे पहले मैंने अपनी पिछली वीडियो में भी जानकारी दी थी कि जिसने भी मेरी पिछली वीडियो नहीं देखी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है वो महां से जायकर देख सकता है कौन-कौन से डाकुमेंट के requirement थी अन्य था आप इस वीडियो के मा अत्यम से देख कर अपना form को भर सकता है तो सबसे पहले case number उसके आद कहा याजका थी आपकी इलाबाद बेंच में लखनों बेंच में उसके बाद याजका किसके नाम से थी वह लखना है ठीक है जैसे बहुत सारी याजका है मन लेते हैं मनोरमा वर्सेस state of UP कलावती versus state of UP कहने का मतलब उस याजका का नाम आपको लिखना है जिस याजका में आप सामिल थे ठीक है तो यहाँ पर जो candidate है वो अब इसे एक सिर्वास्तव versus state of UP पूरा नाम लिखना है आपको यह नहीं खाले अब इसे एक सिर्वास्तव versus state of UP रिशाब मिश्रा versus state of UP याजका नमबर आपके पांसो एक तालिस सिलैस दोयार इकिस यह कोई याजका है मैंने अपने आप ले ली पांचेयार दोसो एकिस सिलैस दोयार इकिस लखनो खंडपीर की याजका है मनोर्मा बर्मा versus state of UP इस तरह से आपको यहाँ पे मेंचन करना है उसके बाद petitioner का name आपको अपना name डालना है जो आपने petition के समय अपने leader को दिया था या फिर जो आपने form में डाल रखा है दोनों same होने चाहिए जरासा भी spelling में miss match हुआ form reject हो जाएगा इसके आगे चलते है petitioner का name हो चुका petitioner applicant serial number in rate जिस याचका में आप जुड़े थे उस याचका में आपका किस serial number पे नाम है वो serial number चाहिए हो गए यहाँ पे ठीक है उसके बाद चलते है judgment या court order date तो यहाँ पे दो order है एक है रिशब सिर्वास्तब वाली याचका का जो 25-62-21 को आया था दूसरी याचका का order आया है रिशब मिश्रा वाली याचका का वो आय थिंग दिसंबर वाली याचका का तो जो दोनों ही याचका की date जो है मैं आपको वीडियो के लाश में बता दूँगा याँ पर अबसे एक मिश्रा वाली याचका थी अबसे एक सिर्वास्तब वाली 25-62-21 उसकी order date थी तो यही सुप्रिम कोट में रखी वी थी deadline कि 25-62-21 तक जो भी याचका है फाइल हो चुकी है चाहिए वो इलाबाद बैंच में हो उन सभी के लिए एक नंबर बढ़ाने का आदिस दिया था उसके बाद candidate का mobile number डालना है जहां तक कोसिस करें आप जो आपने उनत्या सक्षे भरती में mobile number डाला था वही mobile number डालिए अन्यता के स्थिति में हो सकता है कि mobile number पे कोई आपका SMS या जिसके तुरू जानकारी दी जाए वह यहां पे हो उसके आप capture code डालेंगे capture code डालने के बाद यहां पे submit कर देखे तो यह जो जानकारी है यह बहुत important जानकारी है अगर आपने यहां पे कहीं mistake कर दी चाहिए वो serial number में mistake कर दी हो चाहिए वो read petition number में चाहिए वो read petition का name में बलती कर दी हो क्योंकि जो भी PNP के पास order है और जो आपने detail भरी है उनी detail से PNP उसी order में आपका serial number को check करेगी अगर आप उस serial number में उस petition में पाए जाते हैं तो ही आपको एक number मिलेगा अन्य था कि इस्तिती में आपको एक number नहीं मिलेगा यह आप बिल्कुल इस पर शुरूप से समझ दीजिए इसके बाद जब हम submit कर देंगे उसके बाद एक confirmation page आएगा जिसमें आपको एक तरह से summary दिखाई दिखाई दियाईगी कि यह summary है ठीक है तो summary में आपको candidate name, personality लाएगा सबसे पहले candidate name, father name, mother's name अभी तक form submit नहीं हुआ है यह बलकुल आप इस पर शुरू समझ लिए अभी तक form submit नहीं हुआ है अगर आपको कहीं भी change करना है तो इसके बाद submit का एक often आएगा उसके बाद आप नहीं कर पाएंगे पहले आप इस summary को चेक कर लिए अगर कहीं से आपको दिक्कत लग रही है लिंक को बंद करिए लिंक को दुबारा खोलिए फिर से भल लीजी आप ठीक है तो यहाँ पर candidate name चेक कर सकते है फादा name चेक कर लिए mother's name, date of birth, gender, category, booklet series क्या थी, marks obtained, real status, pass या unpass जो भी है not qualified, उसके बाद application details जो आपने अभी part 2 में भरी थी वो भी show करेगा है यहाँ पर case status number, seat number, case name किसके नाम से था, petitioner name, petitioner serial number, judgment date, candidate mobile number, उसके के बाद, यह declaration है, अब महुत ही इस पश्ट रूप से बता रहा हूँ मैं आपको, जिसने यह declaration, जिसने भी यह declaration बहुत ध्यानपूर्वक पढ़ लिया, वो खुश समझ जाएगा कि मैं applicable हूँ एक number के लिए यह नहीं हूँ, ठीक है, तो इस declaration के बाद, देखिए, यहाँ पर I agree and final submit का option आ रहा है, अगर आपने यहाँ पर agree करके final submit कर दिया, और कोई data आपने उपर गल्द भर दिया, तो आपका change नहीं होगा, इसलिए इस declaration से पहले, आप अपने सारी चीजें जो हैं, इस form में आप चेक कर सकते हैं, जो summary form आएगा, ठीक है, अगर कहीं भी mismatch है, तो आ आप back जाके या link को बंद करके पुना इस detail को भर दीजे, अब मैं आपको declaration पढ़के सुनाता हूँ, कि declaration में क्या चीज कह रहा है, सारी चीजे नहीं सुनाँगा, क्योंकि बहुत सारी चीजे common है, जो मैंने एक red color से box बनाया है, उसमें आप special truth से समझ लिए, वो बहुत खास दीजे, तो उसमें ये लिखा हुआ है, सबसे पहले उपर लिखा हुआ है, आप पढ़ लिजे चाहे, मैं प्रमानित करता हूँ, so and so, कि मैं इसमें सामिल हूँ, जो भी, फिर जो red color के box में जो मैंने लिखा हुआ, उसको आप बहुत इस पश्च रूप से ध्यान कूर्पक सुनियेगा, और जिसने वीडियो को शेर नहीं किया, वो शेर जरू कर दिए, इससे कि जानकारी अधिक साथियों तक पहुंच सके, बहुत साथियों में भरम है, बहुत साथी कल्ट डेटेल भर चुके होंगे, सायद हो तकता है कि नहीं भर हो, सही है, तो इस वीडियो के म इलावाद में संपर्ग ना करना पड़े, ठीक है, तो डिकलीरेशन में जो रेट कलर का बॉक्स है, उसमें आप ध्यानपूर पर पढ़ें, क्या लिखा हुआ है, मेरे द्वारा प्रश्न, उत्तर कुंजी के सम्मन्द में, माननीय उच्छ नियाला इलावाद, खंड़ पी में 25-8-21-21 से पूर्व दाखिल की जा चुकी है, फिर से मैं आप लोग को इस परश्रूप से बता रहा हूँ, आडर अविशेक मिश्रा का 25-8-21-21 को आया था, रिशब मिश्रा का ओर्डर दिसंबर 2021 में आया था, वो मैं अभी आपको यहां पर देख लेते हैं, रिशब म दिसंबर 2021 को आया था, ठीक है, अब जो याजका, अब इसे एक सिर्वास्ता बाली अलावात खंड पीट में पड़ी थी, उसमें जितनी भी याजकाएं हैं, टैग, उनकी डिटेल डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हैं, वो सारे ही अप्लीकेंट अप्लीकेबल हैं, लेकिन, रिसब मिस्रा वाली याजका है, उसका आडर 20 दिसंबर 2021 को आया था, उसमें मैंने, या मैं कहूँ उसमें जो भी याजका है, टैग्ड हैं, उसको भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिख दिया, ठीक, रिसब मिस्रा वाली याजका में सिर्फ दो पॉस्विल्टी है हैं महां पे दो केस बन रहा है एक वो जिनकी याजिका 25-8-21 के बाद आई है जब बात दाखिल के रहे गई है वो लोग एप्लिकेविल नहीं है मैं उन लोग उन साथियों से कहना चाहरा हूं जिनकी याजिका 25-8-21 के बाद डाली गई है आप लोग फॉर्म भर जरूर दीज लेकिन आप उम्मीद मत रखिएगा कि आपको PNP आपको एक नंबर देगी तुकि हाँ डिकलेरेशन में साफ साफ कह रहा है कि मेरे द्वारा उत्तर कुंजी के संबंद में मानी नहीं है उच्छ नियाले में योजित आज जाचिका दिनांक 25-8-21 के पूर्व योजित की ग लेकि पड़ी होगी बहुत सारे साथी की याज का जब मैंने जिसम मिसरा वाली याज का खूली थी उसमें जित्ते भी टैग्ड मैटर हैं उसमें बहुत सारे केसिस ऐसे हैं जिनकी याज का एक अक्टूबर 2021 को फाइल करी गई थी महां साथ साथियों के लिए बता दूं कि वो लोग सायद अप्लिकेविल नहीं हैं और जहां तक मेरा मनना है कि वो नहीं है आप लोग फॉर्म जरूर भर दीजिएगा लेकिन आपको कंसीडर नहीं किया जाएगा क्योंकि यहां पे डिकलिरेशन आप खुद कर रहा हैं कि मेरी याज का परचिस सार दोहर 21 से पहले पड़ी हुई है लेकि उनकी याज का कफ फाइल हुई है एक अक्टूबर दोहर 21 29 सितंबर दोहर 21 तो वह आप खुद ही समझ रहा हूं उनकी याज कही जब बाद में फाइल हुई है तो वह कंसीडर नहीं हो पाएंगे आप लोग भर दीजेगा लेकिन उमेद ना के सब्सक्राइब ने तो और एवं खंड़ पीट लगनोगे में असी छपपन दोहर भी सिरसम मिश्रा बना वनने में पारे तादिस सही यह लिखा हुआ है इसके बाद यहां पर भी लिखा हुआ है जांचो प्रांत मेरा प्रत्यावेदन विशेश अपील 343D 2021 में पारे सब्सक्राइब नीचे कर दिया इसमें यह जो पी एंपी के पास रिकॉर्ड है जो कोड से मिला है कि इन इन याचकाओं को सामिल किया जाना है और इन याचकाओं में यह याचका नंबर है इस नाम से फाइल करी गई थी और इस सीरियल नंबर पर इसका नाम है अगर यह मिस सब्सक्राइब में सीरियल नमर मिलाएंगे अगर आपका नाम नहीं पाया गया तो वह आपको डिकलेर करने आप इस पर कोई भी चीज क्लेम नहीं कर पाएंगे इसके बाद जब आप फाइनल सम्मिट कर देंगे तो ही आपका बास इसका प्रिंट जनरेट होके आएगा और उसमें कोई चेंजिस नहीं होगा दूसी चीव मैं बता दूँ डवल एप्लिकेशन अगर किसी ने भर दी वह रिएक्ट हो जाएगी इसलिए एक ही बार भरें बिल्कुल इस पर श्रूप से सारी जानकारियां लेकी भरें मैंने जब यह फॉर्म भरने वाला था 10 जनवरी 1223 से उससे पहले ही मैंने अपने वीडियो के मात्याम से जित्ते भी डाकूमेंट रिक्वाइट से अपने बता दिये थे जिन साथियो ने वह वीडियो ना देखकर अपना फॉर्म भर दिया है या कुछ साथी ऐसे भी है ज लेकिन यहां पर मैंने और अपनी पिछली वीडियो के मात्याम से पर्ष्ट रूप से बता दिया था कि जो याजका है वह 25 आट दोहर 21 से पहले पहले की पड़ी होनी चाहिए अन्य था कि इस्तिती में और दूसरी चीज़ 25 आट दोहर 21 से पहले याजका पड़ी हो और रि याजका है दोहर 21 में फाइल करी गई थी अक्टूबर में और वो उस याजका के साथ भी भहुत सारी याजका टैक तिंग मेरे साब से सौट यड़ सो याजका टैक थी उस सारी ही याजका हैं डिसमिस कर दी गई थी ठीक है तो उसमें भी कई साथ होने अब भर दिया है हला याजका लखनोखंड पीट में अब सिरास्ता बाली याजका इलावाद पीट में के साथ टैक थी उन्हीं को ही नंबर मिलेगा अन्य था कि इस्तिति में आपको नंबर नहीं दिया जाएगा आपने फर्म भर दिया है अच्छी बात है लेकिन उमीद नहीं है क्योंकि यहां हाई कोड की याजका बहुती प्रमुक याजका 343D-2121 अभिशेख सिर्वास्ता बनाम उत्तर प्रतिस राज्य वा अन्य ठीक है इसमें पारेत आदेश 25-2121 तक इसके साथ जो भी याजका टैग है फिर से मैं आप लोग को बता दे रहा हूं कि जिन साथियो ने अभी तक व सम्मंदित जानकारी है या उनसे कहा रहा है अगर यहां से वह चूप गए क्योंकि आज दिनांक 16 तारिक हो चुकी है और सिफ 19 तारिक तक इसका फॉर्म लेना है ठीक है तो बहुत ही कम दिन बच्चे हैं जिन साथियो नहीं तो फॉर्म नहीं भर रहा है किसी भी जानकारी से छूट गए थे वो तो उनको सारी जानकारियां दी जा रही है इलावाद हाई कोट की याज का 343D 2021 सिर्वास्ता बना मुक्तर प्रदेश राज्य यह आदेश पारित हुआ था 25 6221 को इससे सम्मंदे जो भी याज का है थी जो टैग्ड है इस मैटर में वह मेरे डिस्क्रि इसमें जो आदेश पारित हुआ था 20 दिसंबर 221 यहाँ पर बहुत सारे साथियों कंफ्यूजन है लेकिन यहाँ पर भी मैंशान है दिनांक 25 6221 तक मानने उचने आले मैं योजित सम विसेग याज का विसेश अप्लिल के अभ्यरती तो रिस्प मिश्रा वाले याज का में जो मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टैग्ड याज काएं लिखी जो है मैंने फिर से एक बार इस पर शूप से बता देता हूं जिस्तर मिश्रा वाले केस में ही दो केस बन रहा है एक केस वो है जो 25 6221 से पहले याज का फाइल हो चुकी है और दूसरा केस है कि 25 6221 के हुए है और उन नंबरों के आगे मैंने कुछ के आगे जहां तक मैं देख पाया हूं जहां तक मैं चेक कर पाया हूं उन नंबरों के आगे उन नंबरों के आगे मैंने लिख दिया है कि फाइल डेट एक दस दोयार 21 इसका मींस वह जब फाइल करी गई याज का एक दस दोय सब्सक्राइब नहीं है जिसने फॉर्म भर दिया अच्छी बात है लेकिन वह उमीद ना के बरावर है कि उनके नंबर बढ़े फिर जिन जिन याजकाओं के आगे मैंने फाइल के आगे डेट लेकर कि उसका मतलब है कि वह याजकाओं उस तारिक को फाइल करी गई है और यहां पर डिकलेशन साफ साफ कह रहा है कि मैं मैं आपको डेकलेशन फिर से पढ़के सुना जता हूँ मेरे द्वारा उत्तर कुंजी के समंद में इलावाद हाई कोड लखनों कंपीट में योगजीत याजका 25-21 के पुर्व हवित की गई है तो जब आपकी याजका ही 25-21 के बाद पढ़ी है तो वो कैसे कंसीडर हो सकती है बहुत सारे साथी आपको यहां कंफ्यूज कर रहे हैं कि ऐसा भर दो ऐसा भर दो लेकिन मैं आपको बिल्कूल ऑथंटिक चीज़ बता रहा हूं इसमें कहीं भी प्लस माइनस नहीं है जिनकी आजका 25-21 के बाद फाइल हुई है भले ही वो उनका और आ चुका है लेकिन वो कंसीडर नहीं की जाएंगी नहीं की जाएंगी जिस भी साथी ने फॉर्म भर दिया वह अच्छी बात है लेकिन वह उमीद ना लगा के रखे कि उसका नंबर बढ़ेगा ठीक है इसके बाद मैं आपको एक बहुत ही प्रमुक बात बताने जा रहा हूं जो भी साथ ही य ही जूढ़ूँगा तो मैं आपको बिलुकुल इस पत्ष्ट रूफ से बता देना चाहता हूं जो भी साथ ही ऐसी बात कर रहे हैं तो बसे पहले जो आपको बता रहा हूं कि जो ये साथी ऐसी बात कर रहे है कि मेरे याज़का के साथ जुड़े आई ये मेरी review petition है या एक साथी की मैंने post देखी थी वो ये कह रहे है कि मेरे याज़का 25, 62, 21 से पहले की file है और मैं उसमें आपको add कर लूँगा ठीक है तो और उस याज़का में आपका order भी आ सकता है content वाली कोई content वाली याज़का में add करना चाहरा है कोई review petition में तो बहुत सारे इसमें भरम हैं मैं आपको जो जानकारी देने चाहरा हूँ वो बिलकुल इस पश्ट जानकारी है ठीक है इसमें कोई hair fair नहीं होने वाला जब अबसे एक सिर्वास्त वाली याज़का यो 25 आड़ दोहर 21 को order आया था यह file भी 21 में करी गई थी उसके पहले ही रिसा मिश्रा वाली याज़का लखनोखंडपीट में पड़ी हुई थी यह अबसे बार याज़का इसे मिश्रा वाली याज़का पर आदेश 25 आट दोहर 21 को आया इसी आदेश को की कौपी लेते वुए रिशा मिश्रा वाली याज़का में लगाया गया जिसका order 20 December 2021 को आगया था ठीक है तो इसके बाद Supreme Court में case file हुआ और Supreme Court में case file होने के बार मामला चलता रहा और अंतुता ये मामला निस्तारित किया गया इलावाद High Court के order को ये double bench का order था उसको allow कर दिया अब जो ये साथ ही कह रहा है मैं review petition डालूँगा या फिर जो भी matter है जिसमें भी याची बना रहे है तीन हया चार हया पांस याची हजा तस यार रोपे लेगे और वह एक तरह से मैं ये नहीं कह सकता कि वो गल्द कर रहे है ये आप लोगों के विवेक के उपर चीज़े आप खुश सूचिएगा खास तोर से जो भी याची के लिए कह रहा है वो already एक number obtained करके result पास करके या merit में आ रहा होगा ठीक है मैं फिर से आप लोग को इस परश्रूप से बता देता हूँ जैसे example लेकर मान लेजिए मैं ही हूँ और मैं मेरी कोई याचका पड़ी हुई थी और मैं उसमें एक number ले रहा हूँ लेने के आद मैंने form भी भर दिया मुझे एक number मिलेगा भी मैं पास भी हूँ मेरी merit भी हाई है और मैं ही आपसे कह रहा हूँ कि मैं आपको अपनी एक दूसरी review petition या दूसरी याचका या दूसरे content में आपको जोड़ दूँगा उस content की तारिक 30 यनवरी 2021 लगी हुई है ठीक है तो आप खुर सोचेगा आगर उससे पहले कोई भी पिरक्रण होता है ठीक है तो मेरा तो selection हो जाएगा मैं selection लेके counseling कराके और जो है मैं नौकरी करूंगा अब जो याचका या पड़ी है या जो याचका डालेगा उसमें अपना effort देखे कि मेरा declaration है कि मैं इसमें नहीं सामिल होता हूँ दूसरे किसी को party बना जाएगा दूसरी party बनते ही वो case ऐसे pending पड़ा रहेगा पड़ेगा नहीं पड़ेगा वह है इस मैं पेक्ष्ट रूप से कहना चाहरा हूँ कि आप लोग खुद अपना विवेक लगाईए जो भी जो भी इसाती कह रहा है कि मेरे साथ जुड़े आईए मेरे content फाइल किया है उसकी तारिक 30 जनवर ही है उसमें जुड़े आईए मेरे case already file है जिसकी date लगने वाली है उसमें चुड़ जाएगी आप खुद सुचिएगा वो सारे साथी एक number लेके merit list में आ रहे होंगे और counseling कराके नौकरी करेंगे ठीक है और जो साथी ऐसा कह रहा है कि मैं अभी भी उत्तीन नहीं हुआ हूँ मेरा एक number कम है तो मैं आप लोगों से बिल्कुल business appeal करना जाता हूँ खुद सुचिए कि जब Supreme Court ने एक number बढ़ाने को लिए कहा गया है तो एक ही number तो बढ़ेगा माल लेते हैं किसी के 88 number है OBC SC category में उसको एक number बढ़के कितना हो गया 89 वो अभी भी fail है तो वो कह रहा है कि मै मैं अपनी एक और याचका डालूँगा review petition डालूँगा और या पर मेरे content है उसमें मैं आपको सामिल कर लूँगा तो आप खुल सोचिए उसको क्या फायदा होने वाला है क्योंकि वो 88 से और लेडी 89 पर आ चुका है और वो 89 आने के बाद अब 90 तो होंगे नहीं उसके क्यो किसी भी साथी पर नाम लेके किसी परकार का दोस्त नहीं लगा रहा हूं कि वो साथी क्या कर रहे हैं जो भी साथी याची बन रहे हैं आप अपना विवेक लगाएं और खुश सोचिए कि क्या करना है जो भी साथी बना रहा है याची वो already selected हो जाएगा एक नमबर लेके औ और सेलेक्टेड होके वो कॉंसलिंग कराके निकल जाएगा और जो साथिक याचिका में जुड़े रहेंगे वह याचिका ऐसी चलती रहेगी बाद में आप लिख लेए सारी याच का होगी तिःकर चाहे हो रिव्य प्रेटिशं की याच चाहे वो कैसी आज इसमीत होने वाली है क्योंकि जिन साथ्यों की नंबर स्टलधे नम्रेखाए वह अपनी न्वाग्री और और किसी थर्ड पार्टी को उसमें एफिडेविट लगा कि उसके नाम से फाइल किया जाएगा और केस ऐसी चलता रहेगा सालों साल तो आप लोग खुछ समझदार हैं क्या करेंगे आप तीन हयाँ, चार हयाँ, पांच हयाँ, दस हयाँ रुपए में तक याची बना जा रहे हैं और आगे इससे जाधा मैं कुछ नहीं कहूंगा तो आप लोग खुछ समझदार हैं, इस वीडियो को अधिक स्याधी गूरुपों में शेयर करें ताकि जो भी लोग इस प्रकार के बाते कर रहे हैं या इस प्रकार कि मैं कहना नहीं चाता हूं, कह देता हूं, इस प्रक ऐसा कमा कमा के लोगों का और बिल्कुल स्पैस्टूप से कहना जाता हूं कि अब जो उत्तरकुंजी मामला में पेटिशन पढ़ने वाने सब डिस्मिस होंगी यकीन ना हो तो आप खुद आच्छी बन जाएगा और आपको खुद समझ मां जागा कि क्या कहना है ठीक है और ब आपको बिल्कुल स्पैस्टूप से बता रहा हूं उसके बावजूद भी आप लोगों के समझ में नहीं आ रहा हूं बहुत सारी टीमों के लीडरों ने स्पैस्टूप से बता दिया कि अब जो भी याजका फाइल हो रही है उसके कुछ नहीं होने वाला सब डिस्मेश होंगी उसके बावजूद भी आप लोग किस हिसाब से याची बन रहा है ये आप ही लोग जाने मैं आपने वीडियो के मादियों से इस पर शूप से बता दिया फिर से एक बार वार्निंग दे रहा हूं कि जो साथ ही कह रहा है कि मेरी याजका के साथ जुढ़े आओ अधिकतर साथियों के नमबर बढ़ रहा होंगे और बढ़ने के बाद वो मेरे लिस्ट में आके अपने नौकरी करेंगे थर्ड कंडीडेट का फेड मिद्ला के साथ चलता रहेगा और वह जो या याज का पढ़के पैसे की बरबादी होने वाली है या किसी की मांसिक इस्तिति के साथ खेलना ये बहुत बड़ा दोस है या आप लोग समझ नहीं रहे हैं कि जो भी याजची बना रहे हैं वो खेल खेलना हैं आपकी मांसिकता के साथ ठीक है आप लोग बिल्कुस प्रेश्ट रहे हैं वो बिल्कुल इस पर स्टूप से उनको स्वाज में आ जाए कि उनको क्या करना है ठीक है इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कहूंगा जो साती इने फॉर्म नहीं भरा वो अपना फॉर्म इस वीडियो को देखके डिटेल के साथ बिल्कुस पर अब मात से आके उन्याचियों की संख्या याच का संख्या ले सकते हैं और वेबसाइट से आके उसका याची का नाम भी ले सकते हैं उसकी डेटेल भी मिल जाएगी आपको ऐसा कुछ नहीं है ठीक है तो इस वीडियो का जिए अधिक साधी गुरुपों में शेर करी जिससे की वीडियो की जानकारी जो है मैत पूर्ण जानकारी जो है बहुत सारे साथियों तक पहुंच सके बहुत सारे सातियों मुझे मैं से थुरू बताया था कि ऐसा हो रहा है उसके बाद ही मैं इस वीडियो के माद्रम से आप सभी सातियों के सामने विशेज बात लेक्या है ठ ठीक है? लाने वादू